आपका स्वागत है the ranveer show clips में। बस देखते रहो और सीखते रहो। आपकी सबसे बड़ी गलती क्या थी अठारह सालों में?
शायद ऐसे थोड़े इंस्टेंसेस रहे हैं हमारी जर्नी में जहाँ हम कुछ ज़्यादा ही रिस्क एवर्स थे,
बहुत ज़्यादा प्लेड सेफ,
प्लेड सेफ, बहुत ज़्यादा प्लेड सेफ। जैसे मैं आपको बताऊं, रमी जो है ना एज अ गेम, वो छः प्लेयरों में खेली जाती है। वो ट्रेडिशनली रमी आप छः प्लेयर या तीन चार पाँच प्लेयर छः प्लेयर के साथ खेलते हो। हमने सिर्फ दो प्लेयर वाली रमी ऑफर की। आप पूछोगे क्यों? इसलिए क्योंकि अगर दो से ज़्यादा प्लेयर होते तो चीटिंग की संभावना बढ़ जाती। कैसे? जैसे आप, मैं और कोई और खेल रहा है, वो आपका दोस्त है, आप उससे फ़ोन पे पूछ लोगे कि बता यार, तो उसके पास ज़्यादा इन्फॉर्मेशन है उसके पत्तों की और आपके पत्तों की इन्फॉर्मेशन है आपके पास। वेयरएज़ मेरे पास तो सिर्फ मेरे पत्तों की इन्फॉर्मेशन है, तो आपको एडवांटेज मिल गया।
टीम बनाकर। हम्म हम्म
तो ये सब हमने सोचा और हमने बोला कि नहीं, सिर्फ दो प्लेयर वाले वर्जन ही ऑफर करते हैं। बट फिर हमने सीखा उससे कि यार लोगों को तो छः प्लेयर चाहिए, और जस्ट बिकॉज आज हमारे पास सोल्यूशन नहीं है, इसका मतलब ये नहीं कि हम छः प्लेयर का वर्जन ना बनाएं। हम वर्जन भी बनाएं और साथ साथ ये भी सोल्यूशन बनाएं कि चीटिंग कैसे बंद करें उसमें। तो फिर हमने उस पर काम शुरू किया। तो फिर रीज़न, फिर उसका जो सोल्यूशन था वो इतना मुश्किल नहीं था। सोल्यूशन सिर्फ ये था कि आप अगर आप सेम आईपी डिटेक्ट करते हो तो उस, उनको सेम टेबल पे मत बिठाओ।
हम्म इंजीनियरिंग सोल्यूशन।
<laughs> एग्जैक्टली, दूसरे टेबल पे बैठाओ। तीसरी बात ये कि एक बार सब बैठ जाते हैं तो यार रैंडमली एक बार शफल कर दो ताकि एक दूसरे के बगल में ना बैठे।
हम्म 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 हम्म
आ, तो सॉल्यूशंस थे, but we played it safe कि नहीं पहले वन टू प्लेयर्स का ही करते हैं। तो हाँ, ना कि सॉल्यूशन।
नेगेटिव आउटकम के बारे में पहले सोचा, ना कि नेगेटिव आउटकम का सोल्यूशन क्या है।
हाँ हाँ, that is that is well put.
हम्म
तो वो एक दूसरा, जब रमी में ही हमें ये सब इश्यूज आ रहे थे, आपने बोला, पहले आपने पूछा ना कि भाविन किसी ने आपको ये पूछा कि ये सही है कि गलत है, तो बिकॉज हमें बहुत ऐसे सवाल आए, हमने दूसरे गेम्स नहीं किए, राइट? ये सोच के कि यार जब तक क्लैरिटी नहीं आती दूसरे गेम्स नहीं करते, क्योंकि इसमें तो क्लैरिटी है रमी में, फिर भी इतने इश्यूज आ रहे हैं।
हम्म
तो तो वो एक, तो एक वो दूसरी दूसरी गलती थी, दूसरी जगह we played it too safe. ऐसे बहुत लोगों हैं जिन्होंने बाउंड्रीज पुश की उधर थोड़ी और फिर उनको फेवरेबल रिजल्ट्स मिले। वो कहावत है ना, फॉर्चून फेवर्स द ब्रेव।
ऐसा नहीं है कि हमने हमने अच्छी चीज़ें नहीं की, कि हमने ब्रेवरी नहीं दिखाई, कि हमने हमने जैसे हमारा फैंटेसी स्पोर्ट्स का प्रोडक्ट, उसमें जो भी सीख जो हमें मिली और जो हम जिस तरह से हमने ग्रो किया है, वो वो मेरे हिसाब से तो काफ़ी काबिल तारीफ़ है। बट पॉइंट ये है कि ऐसी भी चीज़ें हैं जो हमें पहले करनी चाहिए थी, या तो फिर जिनके बारे में हमने नेगेटिवली पहले सोचा और इसलिए नहीं किया, आ, और उनसे काफ़ी सीख मिली है।
आपके इन्वेस्टर्स थे शुरुआत से?
थे, पहले से थे।
सीड
हमारे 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 एंजल इन्वेस्टर्स थे, जो ये बहुत रेयर है बात उस ज़माने में।
उस ज़माने में।
रेयर तो वो एक बात है कि उस ज़माने में थे, बट उससे भी रेयर ये बात है कि वो सब आज भी इन्वेस्टेड है। किसी ने डाइवेस्ट नहीं किया, किसी ने अपना शेयर बेचा नहीं, क्योंकि उनको वो फेथ था, कॉन्फिडेंस था हमारी टीम में।
कितना पैसा रेज किया था तब?
तब बहुत अर्ली दिनों में um, इतना नहीं किया था। सबसे पहले जब हमने स्टार्ट किया तो हमने सिर्फ पचास लाख रुपए रेस किए थे वहाँ से।
और कितने एंजल्स थे?
हाँ, तब तो तब तो एक ही एंजल था, एक, एक नहीं, तब दो थे आ, और उनसे रेस किए थे।
तीन।
और फिर आ, उसके बाद धीरे धीरे थोड़ा और पैसा रेस किया, बट फिर 2012 में टाइगर ग्लोबल ने इन्वेस्ट किया।
ओके,
हाँ, तो 2012 में टाइगर ग्लोबल ने इन्वेस्ट किया।
एक मिनट एक मिनट, ये स्टोरी सुननी है।
हाँ हाँ
उससे पहले मैं आपसे ये पूछना चाहूँगा कि मान लो हाइपोथेटिकली अगर आप जेनजी होते और अगर आज बिजनेस स्टार्ट कर रहे होते, कि अप्रोच अलग रहती?
हाँ, अप्रोच अलग नहीं रहती, क्योंकि उसका रीज़न ये है कि सबसे पहले आपकी बिजनेस के चैंपियन कौन है?
सेम।
वो लोग हैं जो आपको जानते हैं। अठारह साल पहले मुझे टाइगर ग्लोबल पैसे देता ही नहीं, क्यों? मुझे जानता ही नहीं है। बट मुझे कोई एंजल इन्वेस्टर होता है जिसको मैं कोई फोरम में मिला होता, या आ, उसके कोई फ्रेंड्स होते जो जो मेरा रेफरेंस देते, मेरे बारे में बोलते कि यार ये कुछ अच्छा कर रहे हैं लोग, ये लोग कुछ अच्छा कर रहे हैं, चलो थोड़ा पैसा इनमें इन्वेस्ट करते हैं।
हम्म हम्म
तो your first step is always people who you know और एंजल इन्वेस्टर्स। हम यार, हम मुंबई एंजल्स हैं या ये जो सारे अलग अलग एंजल ग्रुप्स हैं, आ, हमने सबको अप्रोच किया। बट वो बात वही है ना कि कोई अगर आपको जानता नहीं है तो, तो वो कुछ नहीं, वो मुश्किल है, वो नहीं होगा।
कुछ हुआ नहीं उससे। तो टाइगर ग्लोबल को आपने अप्रोच किया या उन्होंने अप्रोच किया?
तो वो स्टोरी थोड़ी मज़ेदार है। उसमें क्या हुआ कि हमारे एक एंजल इन्वेस्टर थे, वो टाइगर ग्लोबल में एक एक जो मैनेजर उनको बहुत अच्छे से जानते थे।
उन्होंने उन्हें कहा।
उन्होंने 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 उनसे बात की, फिर हमसे बात की, उन्हें भी पसंद आया हम जो कर रहे हैं, आ, उन्हें हम पसंद आए एज पीपल। वो मेरे हिसाब से तो बहुत मायने रखता है कि इन्वेस्टर ये तो देखेगा कि यार आपकी बिजनेस का क्या अपॉर्चुनिटी है, क्या पोटेंशियल है, बट वो ये भी देखता है कि आप कैसे हो।
बिकॉज़ इवेंचुअली वो पैसा तो आप पे लगा रहे हैं। आ, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि आप आप जब जेंजी की बात करते हो ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि वो वो अपने इन्वेस्टर्स को कन्विंस करें बट उनको ये भी कन्विंस करें ना कि सिर्फ उनका प्रोडक्ट अच्छा क्यों है बट उनमें इन्वेस्ट क्यों करना चाहिए।
हम्म जैसे कि यहाँ इन्वेस्टर्स my eleven circle खेल रहे हैं पॉसिबल कैंडिडेट्स के साथ कि क्या आपका स्कोर अच्छा रहेगा या नहीं, वही लॉजिक है।
<laughs> Yes.
तो दे लाइक यू, फिर पैसा आ गया, मतलब you raise money.
We raise money but हमने हमें किसी ने बहुत अच्छी बात बताई थी कि the best time to raise money is when you don't need it. काफ़ी काउंटर इंटुइटिव है कि सबसे अच्छा समय पैसे रेज करने का वो है जब आपको पैसे कोई ज़रूरत नहीं है। क्यों आप पूछोगे? उसका रीज़न ये है कि आपको अच्छे टर्म्स मिलेंगे।
हम्म
अगर आपको पैसों की ज़रूरत है तो आपको इन्वेस्टर
बुली करेगा थोड़ा सा।
निचोड़ लेंगे,
हम्म
उनके टर्म्स पे आपको पैसे मिलेंगे। बट अगर आपको पैसों की ज़रूरत नहीं है और आपका बिजनेस अच्छा कर रहा है,
तो आप उसी मेंटालिटी के साथ स्केल भी कर सकते हो।
हाँ बिल्कुल आप स्केल भी कर सकते हो, आप और एग्रेसिव हो सकते हो। तो ये सब
यहाँ ना लॉजिक एक्चुअली मेरे अकॉर्डिंग ये है कि प्रॉफिटेबल बिजनेस बनाओ पहले, ये लोग भूल जाते हैं।
हाँ करेक्ट करेक्ट।
फिर अगर प्रॉफिटेबल बिजनेस है आपके पास,
तो लोगों का इंटरेस्ट होगा, आपको पैसे रेज करने की ज़रूरत भी नहीं है क्योंकि आपका बिजनेस जनरेट कर रहा है पैसे जिससे आप बिजनेस रन कर पाओगे।
आई थिंक आजकल लोग जान चुके हैं फिर से कि प्रॉफिटेबिलिटी इज the key.
हाँ बिल्कुल। पिछले पिछले दो सालों में तो आ, मुझे लगता है काफ़ी लोगों की आंखें खुल चुकी है।
हम्म
आ, मुझे लगता है कि काफ़ी फ़र्क पड़ा है, काफ़ी फ़ायदा हुआ है।
दोस्तों ऐसे ही बहुत सारे क्लिप्स अपलोड किए हैं इस चैनल पर। चैनल को एक्सप्लोर करो, देखते जाओ और सीखते जाओ।